Hello friends, welcome to germanclass. आज हम पढ़ेंगे Passive voice in German, कैसे सेंटेंस बनाते हैं, क्या रूल्स होते हैं, तो इसको हम देखेंगे पूरा इस वीडियो में। एक्टिव और Passive German में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, बी वन लेवल का है टॉपिक, Passive voice, Passivsatz। तो इसके कुछ रेगल देखेंगे हम, रूल्स। तो सबसे पहले हम रूल्स देखते हैं इसके। Werden प्लस परफेक्ट, Passivsatz हम बनाते हैं werden प्लस परफेक्ट, मीन्स werden आपको सेकंड प्लेस पे लिखना है और परफेक्ट फॉर्म आपको लास्ट प्लेस पे लिखनी है। इसका मतलब ये कि आपको किसी भी वर्ब की परफेक्ट फॉर्म पता होना चाहिए, तभी आप एक आप पैसिव सेंटेंस बना सकते हैं। और दूसरा रूल आप देख रहे हैं, ऑब्जेक्ट बिकम सब्जेक्ट। जैसे कि इंग्लिश में होता है, जो ऑब्जेक्ट होता है सेंटेंस में वो सब्जेक्ट बन जाता है, ठीक है। और उसी तरह से हम German में भी इस तरह से सेंटेंस को फ्रेम करते हैं। तो werden आप देख रहे हो सेकंड प्लेस पे लिखना है और परफेक्ट आपको लास्ट प्लेस पे मेंशन करना है। ये इंपॉर्टेंट रूल है, इसका आपको ध्यान रखना है। अब हम देखते हैं पहले werden की कॉन्जुगेशंस प्रेजेंट टेंस में और पास्ट टेंस में, ठीक है। पैसिव का रूल एक बार और देखते हैं, werden प्लस परफेक्ट, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया था, werden सेकंड प्लेस पे और परफेक्ट लास्ट प्लेस पे। उसके बाद आपको क्या करना है, कॉन्जुगेशंस आपको लर्न करनी है werden की, क्योंकि werden आपको पता होना चाहिए फॉर्म्स, और परफेक्ट आपको मैंने एग्जांपल्स दिए कुछ परफेक्ट फॉर्म्स के। ये परफेक्ट फॉर्म्स होती हैं, जैसे machen की gemacht, lesen की gelesen, इसी तरह से आप देख सकते हैं। तो पहले हम देखते हैं कॉन्जुगेशन werden की प्रेजेंट टेंस में। Ich werde, du wirst, er sie es wird, wir sie werden, ihr werdet। इसी तरह से wurde, ये पास्ट टेंस में हो गया। मतलब अगर आपको पैसिव सेंटेंस पास्ट में बनाना है प्रेटेरिटम में, तो आप इस तरह से ही सेंटेंस बनाओगे। और अगर आपको पैसिव प्रेजेंट में बनाना है तो आप werden यूज करोगे, और पास्ट बनाना है तो वुडन यूज करोगे, और प्लस में परफेक्ट। ये रूल है बहुत सिंपल सा। तो werden आपके लिए बहुत यूजफुल है अगर आपको पैसिव बनाना है प्रेजेंट टेंस में और प्रेटेरिटम में, पास्ट में। अब एक सेंटेंस मैंने लिखा है, Ich lese ein Buch, means I read a book, मैं एक बुक पढ़ता हूं। इस सेंटेंस में सब्जेक्ट क्या है, इश, और ऑब्जेक्ट क्या है, ein Buch। तो अकॉर्डिंग टू रूल हम सब्जेक्ट को रिमूव करेंगे इश को, और हमें ein Buch है उसको हमने यूज करना है एज ए सब्जेक्ट। तो ये देखिए हम किस तरह से करते हैं। इश को हमने रिमूव करा, ein Buch wird gelesen, ये आपका Passive voice तैयार हो गया। ein Buch और werden को हमने बुक के साथ कॉन्जुगेट किया, थर्ड पर्सन है तो wird और gelesen। आप दोबारा कॉन्जुगेशन देखेंगे werden की, थर्ड पर्सन में wird होता है। तो बुक इज रेड, एक बुक पढ़ी जा रही है, कौन पढ़ रहा है वो इंपॉर्टेंट नहीं है, एक्शन इज इंपॉर्टेंट, एक्शन क्या हो रहा है ये बहुत इंपॉर्टेंट है पैसिव में। तो इसलिए हमने लिखा है अ बुक इज रेड, एक बुक पढ़ी जा रही है, ठीक है। तो ये इसी को बोलते हैं, हम सब्जेक्ट हटा देंगे और हम ऑब्जेक्ट को हमने ein Buch को एज ए सब्जेक्ट यूज किया है और उसी के अकॉर्डिंग हमने werden को कॉन्जुगेट किया है।
तो इस तरफ से आप देख सकते हो werden हमने दोबारा सेकंड प्लेस पे ही लिखा है अकॉर्डिंग टू रूल, और gelesen जो कि परफेक्ट है वो लास्ट प्लेस पे हमने लिखा है, ये भी रूल को हमने फॉलो किया। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है रूल्स को और आपको सेंटेंस फ्रेम करने हैं। A book is being read, a book is read, ये इसका मतलब है सेंटेंस का, जो कि एक Passive voice है इंग्लिश में और Passivsatz बोलते हैं German में। एक और एग्जांपल देखते हैं, टिम kauft ein Handy, Tim ने एक मोबाइल खरीदा, टिम एक मोबाइल खरीदता है, okay, Tim purchase a mobile. तो यहाँ पे सब्जेक्ट दोबारा हम रिमूव करेंगे, जो कि आपको पता है टिम है, हमें उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है अभी। आइन हैंडी जो कि ऑब्जेक्ट है, अब उसको हम एक सब्जेक्ट बनाएँगे, तो मतलब कि आइन हैंडी से अब हम कॉन्जुगेट करेंगे वर्ब werden को। तो ये बन गया आपका sentence, ein Handy wird gekauft, mobile is being purchased, mobile is being bought, एक मोबाइल खरीदा जा रहा है, ये एक्शन है। जैसे कि मैंने बताया पैसिव सेंटेंस में action is more important. Action क्या हो रहा है, मोबाइल खरीदा जा रहा है, तो यही हमें लिखना है सेंटेंस में। तो दोबारा werden को अपने सेकंड प्लेस पे लिखा और gekauft जो कि परफेक्ट फॉर्म है kaufen की, ये हमने लिखा है लास्ट प्लेस पे। तो ये आपका सेंटेंस कंप्लीट हो गया है, ein Handy wird gekauft, ये आपका पैसिव टेंस, ठीक है। इस तरह से आपको भी सेंटेंस फ्रेम करने हैं। प्रैक्टिस पेपर आप कोई भी यूज कर सकते हो, प्रेजेंट और पास्ट दोनों ही सेंटेंसेस आप फ्रेम कर सकते हैं पासिव में। अब देखिए कुछ सेंटेंसेस मैंने लिखे हैं, Er trinkt Cola, er repariert mein Auto, die Kinder spielen im Garten, die Frau räumt das Zimmer auf और Tim ruft Martin an। इन्हीं सेंटेंस को अब आपको पैसिव में कन्वर्ट करना है जिससे कि आपकी प्रैक्टिस अच्छे से हो जाए। तो सब सेंटेंस में से आपको पहले सब्जेक्ट को रिमूव करना है। सपोज हम फर्स्ट एग्जांपल लेते हैं, er trinkt Cola, er को आप रिमूव करोगे और आपका जो सेंटेंस बनेगा वो कोला को एज ए सब्जेक्ट यूज करोगे आप। इसी तरह से er repariert में er को आप रिमूव करोगे और mein Auto को एज ए सब्जेक्ट यूज करोगे। Die Kinder को आप रिमूव करोगे और यहाँ पे अब क्या है, ऑब्जेक्ट नहीं है, im Garten, ये फॉलो कर रहा है प्रेपोजिशन को, तो आप im Garten को एज इट इज लिखोगे प्रेपोजिशन के साथ और आगे लिखोगे im Garten wird es। तो जहाँ पर भी प्रेपोजिशंस होती हैं हम वहाँ पे स्ट्रक्चर यूज करते हैं एस वेड या im Garten wird es। तो ध्यान रहे, एक बार और मैं बताता हूँ, जो भी ऑब्जेक्ट प्रेपोजिशंस को फॉलो करते हैं उस सेंटेंस में हम वेड एस या एस वेड का स्ट्रक्चर यूज करते हैं। इनको आप प्रैक्टिस करना है आपको इन सेंटेंसेस को। अब हम देखते हैं पैसिव में तो modal verb, passive modal verb के साथ भी यूज करते हैं। कैसे बनाते हैं मोडाल वर्ब के साथ पैसिव, इसका भी एक रूल होता है, modal verb plus perfect plus werden, मतलब मोडाल वर्ब सेकंड प्लेस पे, उसके बाद परफेक्ट और लास्ट में आपको werden लिखना है, कॉन्जुगेट नहीं करना, एज इट इज werden ही लिखना है। पोजीशन इसकी देखिए, सेकंड प्लेस पे मोडाल वर्ब और लास्ट में werden, ठीक है।
अब देखिए, ich kann Auto fahren, इसका क्या सेंटेंस बनाया हमने? तो हमने ich को हटा दिया। Ein Auto kann gefahren werden, एक ऑटो, एक कार चलाई जा सकती है, कार कैन बी ड्रोवन। ये आपका Passive voice है मोडाल वर्ब के साथ। तो कान को सेकंड प्लेस पे लिखा है और वेडन लास्ट में रहेगा, और फारन का परफेक्ट बनाया हमने गेफारन। तो ध्यान देखिए स्ट्रक्चर पे इस तरह से मोडाल वर्ब के साथ Passive voice बनाते हैं। आपको सिर्फ रूल को फॉलो करना है और सेंटेंस बहुत इजी है। Bilden Sie Passivsatz, कुछ सेंटेंसेस हैं, आपको इनसे प्रैक्टिस करनी है, ये मोडाल वर्ब के साथ है। Er soll langsam Auto fahren, he should drive car slow. तो यहाँ पे ही को हटा देंगे हम, एर को, ऑटो को हम लिखेंगे as a subject. Ein Auto soll langsam gefahren werden, ये आपको प्रैक्टिस करनी है। इस तरह से सारे सेंटेंस मोडाल वर्ब के साथ हैं, आपको प्रैक्टिस करनी है और पैसिव बनाना है, जैसे कि मैंने एग्जांपल में अभी आपको दिखाया था। तो मोडाल वर्ब कोई भी हो सकती है, ज़ोलन, क्योनन। तो इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो समझ आया होगा। See you next time, bye bye, take care.